नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा पाठ है भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ lata mangeshkar। इस पाठ में लेखक लता की गायकी की विभिन्न विशेषताओं को बताते हैं, यानी कि उनके गायन में कौन-कौन सी विशेषताएं थी। तो सबसे पहले वह बात करते हैं उनके सुरीलेपन की। उनके गायन में सुरीलापन है, उनके स्वर में अद्भुत मिठास है, तन्मयता, मस्ती, लोच आदि सभी हैं। उनका उच्चारण मधुर पुंज से परिपूर्ण होता है, यानी कि उनके आवाज़ में बिल्कुल मधुरता होती है और उसका पूरे गायन पर असर हमें क्लियर दिखाई देता है। लता जी के स्वरों में निर्मलता है। दूसरी विशेषता बताते हैं कि उनका स्वर निर्मल है। निर्मल यानी शीतल तरह का, जो मन को शीतलता प्रदान करे। लता का जीवन की ओर देखने का जो दृष्टिकोण है वही उसके गायन की निर्मलता में भी झलकता है, यानी कि जो अपने जीवन के बारे में सोचती थी वही वह गाते हुए भी सोचती थी और वो वहाँ पर भी हमें स्पष्ट दिखाई देता है। लेखक के अनुसार उनकी तीसरी विशेषता है कोमलता। लता के स्वर में कोमलता और मुग्धता है। इसके विपरीत नूरजहां का जो गायन है उसमें मादक उत्तान दिखता था। मादक उत्तान यानी उठाव दिखता था, वह तेज आवाज में गाती थी, जबकि लता जी की आवाज में कोमलता का पुट आपको देखने को मिल जाएगा। एक और यहाँ पर विशेषता है नादमय उच्चार। नादमय उच्चार क्या होता है? यह लता के गायन की एक अन्य विशेषता है जिसमें उनमें नाद आती है, एक आवाज़ आती है, एक ध्वनि उत्पन्न होती है, उसे हम कहते हैं नादमय उच्चार। उनके गीत के किन्हीं दो शब्दों का अंतर स्वरों के आलाप के द्वारा सुंदर रीति से भरा रहता है। ऐसा लगता है कि जब दो शब्द विलीन होते होते एक दूसरे में मिल जाते हैं तो लता के गायन में यह बात सहज और स्वाभाविक है। एक और उनकी विशेषता क्या है कि शास्त्रीय शुद्धता। लता के गीतों में शास्त्रीय शुद्धता है, उन्हें शास्त्रीय संगीत की उत्तम जानकारी है। उनके गीतों में स्वर, लय और शब्दार्थ का संगम होने के साथ-साथ रंजकता भी पाई जाती है, यानी कि वह मनोरंजक हैं, मन को खुश करने वाले हैं। उन्होंने भक्ति, देश प्रेम, श्रृंगार, विरह आदि हर भाव के गीत गाए हैं। उनका हर गीत लोगों के मन को छू लेता है। वे गंभीर या अनहद गीतों को सहजता से गा लेते हैं। जो बिल्कुल गंभीर तरह के गीत होते हैं, जिन्हें गाना सहज नहीं होता है, उसे भी वह बहुत आसानी से गा लेते हैं। एक तरफ ए मेरे वतन के लोगों गीत से सारा देश भावुक उठता है, तो दूसरी तरफ दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे इस फिल्म के अल्हड़ गीत युवाओं को मदमस्त कर देते हैं। वास्तव में गायकी के क्षेत्र में lata mangeshkar बिल्कुल श्रेष्ठ गायिका हैं। यह संभव है किसी विशेष चित्रपट में लता ने करुण रस के गीतों के साथ न्याय नहीं किया हो, किंतु सभी चित्रपटों पर यह बात लागू नहीं होती है। लता ने कई फिल्मों में अपनी आवाज़ दी। चित्रपट का तात्पर्य क्या है? फिल्मों में अपनी आवाज़ दी तथा उनमें करुण रस के गीत बड़ी मार्मिकता से उन्होंने गाए। करुण रस क्या होता है? जिसमें दुख की भावना हो। उनकी वाणी में एक स्वाभाविक करुणा विद्यमान है। उनके स्वरों में करुणा छलकती सी प्रतीत होती है। करुणा है, दया है, दुख का भाव जो मिक्स करके गाते हैं उसे करुणा का भाव कहते हैं। फिल्म रुदाली की यदि बात करें तो उनका दिल हूँ हूँ करे गीत विरही जनों के हृदयों को उत्कंठित ही नहीं करता, अपितु अपनी मार्मिकता से हृदय को बींध सा देता है। यानी कि जो उसकी मार्मिकता है उस गीत की, वह सुनने वाले के हृदय पर अंकित हो जाती है। इसी प्रकार से कई और फिल्मों में भी यह बात हम देख सकते हैं। लता जी ने केवल श्रृंगार गीत को ही भली प्रकार गाया हो ऐसा नहीं है, बल्कि उन्होंने करुण रस के गीतों को भी अत्यंत सुंदर तरीके से गाया है। हमारा भारत का संगीत बहुत प्राचीन है और इसमें वैदिक काल से ही कई तरह के प्रयोग किए गए। इतनी प्राचीन परंपरा होने के कारण हमारे संगीत का क्षेत्र काफ़ी विशाल है, काफ़ी बड़ा है और हमारी संस्कृति भी बहुत बड़ी है, बहुरंगी है। इसमें केवल भारतीय ही नहीं अपितु विदेशों की संस्कृति का भी समय-समय पर मेल होता रहा है और इसी तरह से संगीत में भी ये प्रयोग देखे जा सकते हैं, क्योंकि संगीत में भी कई संस्कृत संस्कृतियाँ मिक्स हो गई थी। शास्त्रीय और लोक संगीत की परंपरा आज भी चल रही है, किंतु उनमें नाना प्रकार के प्रयोग करके संगीत को नया आयाम आज की फिल्मों में दिया जा रहा है। फिल्मों में गीत संगीतकार कुछ न कुछ नया करने का प्रयास हमेशा करते चले आए हैं। फिल्मी संगीत पर भी यही बात लागू होती है। कभी पॉप संगीत मिश्रित कर देते हैं तो कभी सूफी संगीत, कभी लोक संगीत का मिश्रण कर दिया जाता है। लोक संगीतों में तो अनेक प्रकार के प्रांतों के संगीत को आधार बना करके नए गीतों की रचना कर दी जाती है और इसका फिल्मकार लोग बड़े जोर शोर से प्रचार भी करते हैं। शास्त्रीय संगीतकारों का एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे देश में रहता है और यह परंपरा काफ़ी प्राचीन है। अर्थात कई लोगों को इस तरह के गाने सुनने की आदत हो गई है, क्योंकि शास्त्रीय संगीत के आचार्य फिल्मी संगीत पर यह दोष मढ़ते हैं कि उसने लोगों के कान बिगाड़ दिए हैं।
अर्थात उसके कारण लोगों को केवल कर्णप्रिय धुनें सुनने की आदत हो गई है, जो हमारे कानों को अच्छा लगे, हमें ऐसा आदत हो गई है। लेकिन कुमार गंधर्व यहाँ पर कहते हैं कि फिल्मी संगीत ने लोगों के कान नहीं बिगाड़े, बल्कि फिल्मी संगीत के कारण एक साधारण श्रोता, जिसे संगीत का ज्ञान भी नहीं है, वैसा सुनने वाला भी स्वर, लय, ताल आदि के विषय में जानकारी रखने लगा है। लोगों में संगीत में रुचि बढ़ी है। शास्त्रीय संगीत के काल में कितने लोग संगीत का ज्ञान रखते थे, यानी कि बहुत कम ही लोग संगीत का ज्ञान रखते थे, लेकिन फिल्मों के कारण आम इंसान भी संगीत के बारे में जानकार हो गए हैं। कुमार गंधर्व यहाँ पे फिर से स्पष्ट करते हैं कि वह संगीत अधिक महत्वपूर्ण माना जाएगा जो रसिकों या श्रोताओं को अधिक आनंदित कर सके, जो लोगों के लिए अधिक रस का विषय हो। संगीत का मूल ही आनंद है, हमें अच्छा लगना, आनंद आना मतलब संगीत हमें अच्छा लगता है, हमारा मन खुश होता है। तो संगीत की उत्पत्ति उल्लास से हुई है, उल्लास यानी खुशी। श्रोता भी संगीत अपने मनोविनोद के लिए ही सुनते हैं, ना कि ज्ञान के लिए। संगीत का ज्ञान से ज़्यादा तात्पर्य नहीं है, बल्कि मनोविनोद यानी मनोरंजन के लिए हम संगीत सुनते हैं। और संगीत का चरम उद्देश्य आनंद की प्राप्ति है। जो भी संगीत श्रोताओं को अधिक से अधिक आनंदित करेगा, वही अधिक लोकप्रिय भी होगा। अतः उसी को अधिक महत्व भी श्रोताओं के द्वारा दिया जाएगा। यह बात संगीत ही नहीं, अन्य सभी कलाओं पर लागू होती है, चाहे वह कोई भी कला हो। जैसे लोक कलाएँ हैं, चित्रकारी की कला है, संगीतकारी की कला है या अन्य कोई भी कला है। शास्त्रीय संगीत भी आनंददायक ना हो तो वह बिल्कुल ही नीरस कहलाएगा। इस प्रकार से हम यह कह सकते हैं कि फिल्मों ने हमारे संगीत को आम आदमी तक पहुंचाया है और उसमें lata mangeshkar का योगदान हमने देखा।